गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं संजय राजपूत MGCI के डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म पर पुनः आपका स्वागत करता हूं। आज हम एक नए चैप्टर के आईएमपी क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं इस आईएमपी question series में। वो चैप्टर है ANIMAL TAXONOMY, जंतु वर्गीकरण। तो आइए देखिए, अब हम शुरुआत कर रहे हैं आईएमपी question series के वो क्वेश्चंस जो ANIMAL TAXONOMY या जंतु वर्गीकरण के हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारे सामने आ रहा है, सबसे पहला क्वेश्चन ANIMAL TAXONOMY का, तारा मछली निम्न में से किसका नाम है? The star fish is the name of. Star fish, तारा मछली। स्टार फिश या तारा मछली की अगर हम बात करें तो इस तारा मछली स्टार फिश का आकार इस तारे के समान होता है। स्टार फिश ये तारे के समान आकार वाली स्टार फिश होती है। इस स्टार फिश की अगर हम बात करें, तारे के समान जो स्टार फिश है इस तरह से, इस तारे के समान जो स्टार फिश है इसका फाइलम है इकाइनोडर्मेटा। और इकाइनोडर्मेटा का जो सदस्य तारा मछली स्टार फिश है इसका नाम होता है एस्टेरियास। क्या है ये? एस्टेरियास। एस्टेरियास का ही साधारण नाम होता है तारा मछली। The common name of Asterias is star fish. तो एस्टेरियास का कॉमन नेम क्या है? Star fish. एस्टेरियास का साधारण नाम क्या होता है? तारा मछली। तो तारा मछली इसका नाम है। ये एक आईएमपी क्वेश्चन था हमारे सामने। अब हम चलते हैं नेक्स्ट आईएमपी question series की तरफ। निम्न में से कौन सा जंतु जीवित बच्चे को जन्म नहीं देता? Which of the following animal is not viviparous? कौन सा जीवित बच्चों को जन्म नहीं देता? इसका सीधा मतलब है कि वो अंडे देने वाला होगा। जीवित बच्चों को जन्म नहीं देते मतलब वो अंडे देने वाले होंगे। और बच्चे देने वाले सारे आते हैं स्तनधारी में, मैमल्स में, मेमेलिया के वर्ग स्तनधारी क्लास मेमेलिया के अंदर वो सारे जीव आते हैं जो बच्चों को जन्म देते हैं। तो यहाँ से अगर हम बच्चों को जन्म देने वाले की बात करें तो हम मेमेलिया के सदस्य को ढूंढेंगे। फ्लाइंग फॉक्स, बेट, चमगादड़। चमगादड़ को स्तनधारी में रखा गया, भले उड़ती है लेकिन है कहाँ पर? स्तनधारी में। मतलब ये तो बच्चे को ही जन्म देगी। हमको not viviparous, जन्म नहीं देने वाले ढूंढना है। एलिफेंट, हाथी, हाथी तो हो ही नहीं सकता है, तो बच्चे को जन्म देता है, स्तनधारी है। व्हेल मछली, मछली भले ही कहते हैं लेकिन जो व्हेल है ये भी स्तनधारी है। व्हेल जो मछली कहते हैं ये भी क्या है? स्तनधारी है। तो ये भी नहीं हो सकता। तो बचा क्या? प्लेटिपस।
Duck billed platypus Prototheria स्तनधारी और सरीसृप के बीच की संयोजक कड़ी किसे कहा जाता है? इस प्लेटिपस को, डक बिल्ड प्लेटिपस को। तो डक बिल्ड प्लेटिपस दो प्रोटोथीरिया का जीव है, ये अंडे भी देता है और साथ में मादाएं और नर दोनों बच्चों को दूध पिलाती है, पर ये जन्म बच्चे को नहीं देता, अंडे देता है प्लेटिपस। इसलिए सही उत्तर क्या है? Duck billed platypus. आइए अब अगले प्रश्न की तरफ चले हम। निद्राकारी रोग किसके कारण होता है? अगला एक आईएमपी क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है, निद्राकारी रोग किसके कारण होता है? The sleeping sickness causes by. निद्राकारी रोग अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस इसे कहा जाता है, अफ्रीका का निद्रा रोग। अफ्रीका के लोगों में एक बीमारी हुई जिसका नाम था अफ्रीकन निद्रा रोग, अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस डिसीज। इसमें व्यक्ति को बहुत तेज बुखार भी आती थी और व्यक्ति 12-14 घंटे सोता था। इसी कारण इसका नाम ही क्या रख दिया है, अफ्रीकन निद्राकारी रोग। और यह बीमारी करने वाला जो प्रोटोजोआ होता है उसका नाम है ट्रिपेनोसोनास, ट्रिपेनोसोनस या ट्रिपेनोसोमा गैम्बियांसी। यह जो ट्रिपेनोसोमा गैम्बियांसी है ये एक बीमारी करता है जिसका नाम है स्लीपिंग सिकनेस या निद्राकारी रोग। दो महत्वपूर्ण यहाँ के जीव है, एक है लिज्मानिया डोनोवनाई। लिज्मानिया डोनोवनाई करता है काला आजार या डमडम बुखार, जिसका वाहक है रेत मक्खी सैंड फ्लाई। लेकिन इस ट्रिपेनोसोमा का वाहक होता है, कैरियर जो होता है वो है सीसी मक्खी। सीसी मक्खी, सीसी मक्खी जो है वो इसको क्या करती है, लेकर जाती है, ये बीमारी को फैलाती है। सीसी मक्खी में ये भ्रमण करता है। कौन सा प्रोटोजोआ? प्रोटोजोआ है एक प्रकार का है ट्रिपनोसोमा गैम्बियांसी। तो ये क्या करता है, अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस बीमारी या अफ्रीका का निद्रा रोग करता है। तो एक आईएमपी क्वेश्चन है। अब हम आगे चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। फाइलेरिया रोग का कारक निम्न में से कौन है? The disease filaria is caused by. Filaria disease जो है ये होती है फिलेरियासिस। फिलेरियासिस जो है ये करता है, करने वाला जीव है वोचेरिया, बुचेरिया बेनिक्रॉफ्ट। फिलेरिया डिसीज में होता क्या है, ये बुचेरिया बेनिक्रॉफ्ट जो है ये एक प्रकार का एसके हेलमेंथिस है, निमेट हेलमेंथिस है ये। बुचेरिया बेनिक्रॉफ्ट क्या है, एक प्रकार का निमेट हेलमेंथिस। और ये निमेट हेलमेंथिस बुचेरिया बेनिक्राफ्ट जो है, ये निमेट जो हेलमेंथिस है, ये निमेट हेलमेंथिस के कारण पैर जो है वो सूज जाता है, हाथी के पांव जैसा सूज जाता है, कमर से नीचे वाला पोर्शन सूज जाता है, स्वेलिंग आती है, और वो डिसीज को कहा जाता है फिलेरियासिस। फिलेरियासिस जो डिसीज है वो होती है वोचेरिया बेनिक्रॉफ्ट के कारण। इसमें हाथी पांव रोग भी इसे कहा जाता है। एलिफेंट जो है मतलब हाथी पांव रोग इसलिए कहा गया क्योंकि इसमें जो पैर है वो पैर हाथी के समान क्या हो जाता है, सूज कर मोटा हो जाता है। तो ये वोचेरिया बेनिक्रॉफ्ट क्या करता है, डिसीज फिलेरियासिस करता है। अगला प्रश्न हम देखें यहाँ से, उभयचर वर्ग के प्राणी सरीसृप वर्ग के प्राणी प्राणियों से निम्न सभी समानताएं रखते हैं सिवाय इसके। ये भी बहुत ही बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन है। Amphibians share with reptiles all of the following characters except, मतलब यहाँ क्या बताना है ये समझना है। Amphibians share with reptiles all of the following character except, एक कैरेक्टर जो है वो एम्फीबिया का रेप्टाइल्स से बिल्कुल क्या है, अलग है, बाकी सब दोनों के एक समान हो सकते हैं। तो देखते हैं वो कौन सा ऐसा लक्षण है जो सरीसृप से उभयचर को क्या करता है, भिन्न करता है। सबसे पहला देखें तो अधर हृदय, वेंट्रल हार्ट, डोर्सल नहीं, हार्ट कहाँ है, वेंट्रल मतलब इस सतह पर। सही बात है, सब में इस सतह पर होता है, उभयचर में भी और रेप्टाइल्स में, मतलब ये उत्तर तो हो नहीं सकता। मोनोसियस और डायोसियस और ओविपेरस। डायोसियस मतलब सीधी सी बात है, एक लिंगाश्रयी और अंडज का मतलब होता है कि ये जीव हमारी तरह है, नर अलग और मादा अलग, इसलिए एक लिंगाश्रयी है। ओविपेरस मतलब दोनों ही अंडे देने वाले, सरीसृप भी अंडे देते हैं और मेंढक भी अंडे देती है, मतलब ये दोनों में समानता है, तो ये भी नहीं हो सकता। बचा असमतापी, कोल्ड ब्लडेड और पोइकिलोथर्मिक, दोनों के दोनों कोल्ड ब्लडेड हैं, ठंडे रक्त वाले हैं, एम्फीबियंस भी और रेप्टाइल्स भी, दोनों कोल्ड ब्लडेड हैं, ठंडे रक्त वाले, मतलब ये भी नहीं हो सकता। तो बचा क्या, वही सही उत्तर है, external fertilization and indirect development. Amphibians में फर्टिलाइजेशन जो होता है, निषेचन जो होता है अंडाणु और शुक्राणुओं का, वो शरीर से बाहर होता है, पानी में होता है। जैसे बारिश के दिनों में आपने देखा होगा मेंढक कहाँ आ जाती है, टर टर करती हुई, जहाँ बारिश के दिनों में गड्ढे भर जाते हैं वहाँ आती मेंढक, टर टर करती है रात भर, ताकि वो मेटिंग के लिए अपने पार्टनर्स को बुलाती है और फिर उनमें निषेचन होता है, मतलब निषेचन नहीं होता, केवल कॉपुलेशन होता है, मैथुन की क्रिया होती है। और इसके बाद में शुक्राणु और अंडाणु जो है उनका निषेचन शरीर से बाहर पानी में होता है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, बाह्य निषेचन। वो अप्रत्यक्ष परिवर्धन, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, डायरेक्ट डेवलपमेंट नहीं है, उससे जो जायगोट बनता है उससे वहां पर जो अंडा बना है उस अंडे की अगर हम बात करें तो वो अंडे से निकलने वाला शिशु अपने वयस्क के समान नहीं दिखता, जैसा मेंढक में देखा होगा। लार्वा होता है जिसे कहा जाता है टेडपोल लार्वा। इसलिए यहाँ पर जो विकास है वो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, अप्रत्यक्ष विकास है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अंडे से निकलने वाला शिशु अपने वयस्क के समान नहीं दिखता है, वो लार्वा होता है, इसलिए वो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। जबकि रेप्टाइल्स में परि जो रेप्टाइल्स है, सरीसृप है, इनमें अंडे से निकलने वाला शिशु में लार्वा अवस्था नहीं होती और निषेचन शरीर के अंदर होता है। इसी कारण, इस लक्षण के कारण एम्फीबियंस रेप्टाइल्स से क्या होते हैं, भिन्न होते हैं। तो एक प्रश्न ही हमारा कंप्लीट हो गया यहाँ से। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्न में से कौन सी स्पंज की चारित्रिक विशेषता नहीं है? Which of the following is not a characteristic feature of sponge? Sponge जो है हम जानते हैं ये पोरीफेरा के सदस्य को ही स्पंज कहा जाता है। Poriferan are also known as sponge. तो इसमें से स्पंज का कैरेक्टर नहीं है, ये बताना कौन सा कैरेक्टर स्पंज का, मतलब पोरीफेरा का कैरेक्टर्स नहीं है। सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ये तो है। कोशिकीय स्तर का संगठन, जो कि ये बहुकोशिकीय होते हैं लेकिन इनमें ऊतक का निर्माण नहीं होता, सही बात है। प्रेजेंस ऑफ ओस्टिया, ऑस्टिया की उपस्थिति, यह बात भी सही है। इंट्रासेलुलर डाइजेशन, अंतःकोशिकीय पाचन, इंट्रासेलुलर मतलब कोशिका के अंदर पाचन होता है, क्योंकि यहाँ पाचन तंत्र उपस्थित नहीं है, आहार नाल नहीं है, डाइजेस्टिव कैनाल नहीं है, इसलिए इंट्रासेलुलर डाइजेशन है। डाइजेशन फूड का, भोजन का पाचन, फूड का डाइजेशन सेल के अंदर होता है। ये तीनों बात तो सही है। Body supported by chitin, sponge की बॉडी, बॉडी काइटिन से नहीं बनी होती है, काइटिन से बनी होती है आर्थ्रोपोडा की बॉडी। इनकी बॉडी तो हमने देखा है कैल्शियम कार्बोनेट, सिलिका और स्पॉन्जिन फाइबर से बनी होती है। मतलब ये वाला कैरेक्टर किसका नहीं है, काइटिन द्वारा शरीर को सहारा प्रदान करना, यही लक्षण जो है ये स्पंज का नहीं है और यही हमारा क्या है उत्तर है सही। तो तीन बात तो सही है, ये बात गलत है और ये गलत ही हमको क्या बतानी थी, इसमें सही उत्तर है हमारा ये बॉडी सपोर्टेड बाय काइटिन, यही गलत है। Not a characteristic feature, sponge की चारित्रिक विशेषता नहीं है, ये ध्यान रखना नहीं है और है में बहुत अंतर आ जाता है। पहला उत्तर देख के हम लगा देते हैं ये भी है स्पंज के विशेषता और हम सीधा लगा देते हैं, जबकि ऐसा नहीं है, सारे आंसर पढ़ना है, नहीं पर बहुत जोर देना है। कई बार हम हड़बड़ाहट में, जल्दीबाजी में प्रश्न में नहीं को समझ ही नहीं पाते हैं, तो इसको समझ कर उत्तर देना आपको। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी विशेषता सिल्वर फिश, बिच्छू, ड्रैगन मक्खी व झींगे में समान है? Which of the following features is common in silver fish, scorpion, dragonfly and prawn? इन सब में एक, एक विशेषता कॉमन है। एक बात तो तय है कि ये सारे के सारे जो भी एनिमल्स आपको नजर आ रहे हैं सबके सब फाइलम आर्थ्रोपोडा को बिलोंग करते हैं। देखो यहाँ से सिल्वर फिश ये भी आर्थ्रोपोडा की है, स्कॉर्पियन, ड्रैगन फ्लाई और प्रॉन। सिल्वर फिश, बिच्छू, ड्रैगन मक्खी, मक्खी और झींगे, ये सब कहाँ के हैं? आर्थ्रोपोडा के। यही बात सब इनमें कॉमन है कि ये सब के सब आर्थ्रोपोडा के हैं। तो टांगों की तीन जोड़ियां व विखंडित शरीर, three pairs of legs and segmented body, बात तो ये भी सही है। यहां से एक बात जो है ये भी सही लग रही है यहाँ। तो यहां से three pairs of legs and segmented body, बात तो ये सही लग रही है। और चलते आगे हम, टांगों की तीन जोड़ियां व विखंडित शरीर, शरीर खंडों में बटा हुआ, ये बात भी सही है। Chitinous cuticle and two pairs of antenna, ये बात भी सही है। काइटिन युक्त क्यूटिकल एवं दो जोड़ी संगिकाएं, ये बात भी सही है। दोनों बातें सही लग रही है अभी तक। Jointed appendages and chitinous exoskeleton, ये बात भी सही है। संयुक्त उपांग व काइटिन युक्त बाह्य कंकाल, सही बात है। सिफेलोथोरेक्स एंड ट्रेकिया, बात तो ये भी सही है। अब तो चारों उत्तर सही हो गए कि सर अब कौन सा लगाए, तो अब हमें लगाना है वो उत्तर जो सबसे ज्यादा सही है, और सबसे ज्यादा सही है इसमें एक ही बात जो हम बार बार बोलते हैं, आर्थ्रोपोडा संघ का मुख्य लक्षण है जॉइंटेड अपेंडेजेस, संयुक्त उपांग और काइटिन युक्त बाह्य कंकाल, काइटिनस एक्सोस्केलेटन, और यही सबसे मुख्य लक्षण है। इन सब में तीन जोड़ी पैर हो ऐसा आवश्यक नहीं है कि तो केवल इंसेक्ट का लक्षण है। तो सबसे मुख्य लक्षण है jointed appendages and chitinous exoskeleton, और यही मुख्य लक्षण है किसका, तो ये संघ आर्थ्रोपोडा का, और सारे जीव संघ आर्थ्रोपोडा के हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलें। निम्न जीवों में से कौन सा पूर्णतः परजीवी रूप है? पूर्णतः परजीवी रूप है, सोलह सॉरी नॉन पैरासाइट, अपरजीवी, परजीवी नहीं है, अपरजीवी रूप है, पूर्णतः अपरजीवी है। बाकी सब परजीवी है पर एक पूरी तरह से अपरजीवी है, मतलब वो मुक्त जीवी है। Among the following organism which is a completely non-parasitic form, कौन पूरी तरह से पैरासाइट नहीं है, नहीं है बताना है। देखो टेपवार्म, फीताकृमि, टेपवर्म, तो ये तो हमको समझ में आ रहा है, ये हम जानते हैं प्लेटीहेलमिन्थिस का जीव है टेपवर्म, फीताकृमि। ये तो प्लेटीहेलमिन्थिस के तो अधिकतर केवल प्लेनेरिया को छोड़ के सब के सब क्या थे, पैरासाइट थे, परजीवी थे, मतलब ये उत्तर तो गलत है, आ ही नहीं सकता फीताकृमि। लीच, जोंक हम जानते हैं, ये तो हमारा रक्त चूसती है, ये भी नहीं आ सकता जोंक भी। मॉस्किटो, ये तो हमारा परजीवी है, हमसे हमको काटता है और ब्लड लेकर रक्त लेकर भाग जाता है, मतलब मच्छर भी नहीं हो सकता। बचा क्या, समुद्री एनिमोन, सी एनिमोन, फाइलम सिलेंट्रेटा, संघ सिलेंट्रेटा का जीव है सी एनिमोन, समुद्री एनिमोन। और ये जो है सी एनिमोन जो है या सिलेंट्रेटा के जीव है वो परजीवी नहीं होते, पैरासाइट्स नहीं है। इसका मतलब यही सबसे सही उत्तर है, सी एनिमोन, समुद्री एनिमोन, यही सबसे सही उत्तर है। तो ये हमने प्रश्न देखा जिसमें आपने ढूंढ निकाला कौन सा सही उत्तर है। ढूंढते सिखा रहा हूँ साथ के साथ आपको कि कैसे प्रश्नों को आपको ढूंढना है, कैसे सही लगाना, कैसे गलत लगाना, क्या आपको आता है और क्या आपको नहीं आता है, बस ढूंढ के चारों ऑप्शन पढ़ना। एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि कभी भी प्रश्न आए तो पहले प्रश्न अच्छे से पढ़ना है दो बार, फिर चारों उत्तर पढ़ना, उसके बाद ही जवाब देना। एक उत्तर मिलने के बाद, जैसे हमने पहले लगाया सी एनिमोन लगा के आगे बढ़ गए, ऐसा नहीं, चारों उत्तर पढ़ने के बाद कंफर्म करना है कौन सा सबसे ज्यादा सही है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी विशेषता स्तनपायी वर्ग की है? Which of the following is an exclusive characteristics of Mammalia? Class या वर्ग स्तन, स्तनधारी, क्लास मेमेलिया का कौन सा सबसे मुख्य लक्षण है? स्तनधारी के तीन मुख्य लक्षण होते हैं, बाह्य कर्ण, external ear, hairs on skin, त्वचा पर बाल का होना, एंड मेमोरी ग्लैंड्स का प्रेजेंट होना, जिससे फीमेल फीडिंग करवाती है। बर्थ होती है यंग वंस की और फीमेल फीडिंग करवाती है। मेमोरी ग्लैंड, स्तन ग्रंथियों का विकास होना, ये तीन लक्षण मेन कैरेक्टरिस्टिक फीचर है स्तनधारी के। देख लेते हैं यहाँ पर external fertilization, sorry internal fertilization, आंतरिक निषेचन होता जरूर है, पर रेप्टाइल्स में भी आंतरिक निषेचन होता है, पक्षियों में भी आंतरिक निषेचन होता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, तो कोई नई बात नहीं, ये मैमल्स का मेन कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है। Presence of completely four chambered heart, चार कक्षीय हृदय का होना, तो रेप्टाइल्स में मगरमच्छ का चार कक्षीय हो गया था, पक्षियों का बर्ड्स का फोर चैम्बर्ड हार्ट है और मैमल्स का भी फोर चैम्बर्ड हार्ट है, कोई नई बात नहीं है, मैमल का अकेला नहीं है लक्षण कैरेक्टरिस्टिक्स। होम्योथर्मी, होम्योथर्मी, समतापमापी, गर्म रक्त वाले, तो गर्म रक्त वाले तो पक्षी भी है, बर्ड्स भी है और मैमल्स भी है, स्तनधारी भी है। तो इसमें नई बात कुछ नहीं क्या, केवल स्तनधारी का है क्या? फिर बचा करेक्ट आंसर, पेशीय डायफ्राग्म की उपस्थिति, presence of muscular diaphragm. Thorax और एब्डोमेन को अलग करने वाला होता है डायफ्राग्म, जो डोम शेप्ड में होता है नॉर्मली। जब हम सांस को अंदर लेते थे फ्लैट हो जाता, सांस नहीं लेते थे डोम शेप्ड, ऐसा सांस बाहर सांस अंदर, सांस बाहर सांस अंदर। और ये डायफ्राग्म होना सबसे मुख्य लक्षण है किसका? क्लास मैमेलिया स्तनधारी का, जो कि ऐसा मामला डायफ्राग्म जो है मस्कुलर डायफ्राग्म और दूसरे किसी जीव में उपस्थित नहीं होता है। तो प्रेजेंस ऑफ मस्कुलर डायफ्राग्म जो है वो मुख्य लक्षण है किसका? ये मुख्य लक्षण है स्तनधारियों का, मैमल्स का। तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया है, ये पूछा भी जा चुका pat में इस तरह का प्रश्न। तो यहाँ जो, जो प्रश्न pat में पूछे जा चुके हैं, जिस तरह से वे सारे कंसेप्ट के प्रश्न डाले गए हैं, हो सकता है इस साल यही आने वाला हो, ऐसे सारे प्रश्न यहाँ डाले गए हैं। तो अब हम लास्ट चैप्टर जो है एंटम, एंटोमोलॉजी कीट विज्ञान के साथ अगले लेक्चर में मिलेंगे। Thank you, धन्यवाद सभी को।